हाय Aries, मेष राशि, कैसे हैं आप सभी? स्वागत है आप सभी का मेरे चैनल पे। आज हम आपके लिए रीडिंग करने वाले हैं कि भोले बाबा की तरफ से आपके लिए क्या मैसेज है, वो आपको क्या कहना चाहते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आपकी रीडिंग भोले बाबा का नाम लेकर के। ओम नमः शिवाय, ओम नमः शिवाय, ओम नमः शिवाय। आप जिन भी शक्ति में बिलीव करते हैं आप उनका नाम ले सकते हैं, आपको यहाँ से गाइडेंस ज़रूर मिलेगी my dear. Aries मेष राशि, thank you Bhole Baba, please बताएं Aries मेष राशि वालों को आप क्या मैसेज देना चाहते हैं। ओके वेट, Aries मेष राशि वालों को आप क्या मैसेज देना चाहते हैं? Abundance, prepare yourself for incoming abundance. Release any mental blocks you may have. In fairy land and human land there is enough abundance for everyone. My dear, hmm, Bhole Baba आपको कह रहे हैं कि आपके माइंड में, आपके अंदर जितनी भी ब्लॉकेजेस हैं, जो भी, जो भी चीज़ आप अपनी लाइफ में चाहते हैं, अबंडेंस माने खुशियाँ, ये सिर्फ आप किसी मटीरियलिस्टिक, आई मीन मनी से रिलेटेड इसको नहीं सिर्फ कनेक्ट कर सकते, ये आपके रिलेशनशिप्स हो सकते हैं, आपका करियर हो सकता है, आपकी हेल्थ हो सकती है, आपकी इमोशनल स्टेज हो सकती है, कुछ भी इमोशनल, इमोशनली आप कितने खुश हैं बेसिकली। तो आपको डिवाइन यहाँ पर बोल रहे हैं कि आपको ना अपने मन में जो भी आपके डाउट्स हैं, जो भी नेगेटिविटी है कि मेरे, मुझे ये चीज़ नहीं मिल सकती, मेरी लाइफ में कोई रिलेशनशिप नहीं आ सक, अ, मैं किसी रिलेशनशिप में बंध नहीं सकती या नहीं सकता, मैं किसी पर्सन को अपनी लाइफ में अट्रैक्ट नहीं कर सकता, खासकर राइट पर्सन को अट्रैक्ट नहीं कर सकता, या मेरी लाइफ में राइट करियर नहीं है, अ, या मैं उसे अट्रैक्ट नहीं कर सकता हूँ, अ, या मेरे, अ, मेरी, अ, किस्मत में अच्छी हेल्थ ही नहीं लिखी है। कहने का मतलब इस तरह के जो भी मेंटली जो आपने ब्लॉकेजेस क्रिएट कर रखे हैं, नेगेटिविटी अपने अंदर लेकर आए हुए हैं, उसे रिलीज़ करने की ज़रूरत है, क्योंकि डिवाइन आपको बोल रहे हैं कि अपने आप को तैयार कीजिए उस अबंडेंस के लिए, उस प्रॉस्पेरिटी के लिए, उस लव के लिए, उस हार्मनी के लिए, उस पीस के लिए, क्योंकि आप जो सोचते हैं वही चीज़ों को आप अट्रैक्ट करते हैं। तो आपको डिवाइन यहाँ बोल रहे हैं कि आपको भी उस एनर्जी पर वाइब्रेट करना है, और इस समय आप जिस एनर्जी पर वाइब्रेट करेंगे उन्हीं चीज़ों को आप अपनी लाइफ में मैनिफेस्ट करेंगे। तो आपके लिए यहाँ पर आने वाले समय में अबंडेंस आ रही है, आपको बोला जा रहा है आप अबंडेंस अट्रैक्ट करने वाले हैं, और डिवाइन पूरी तैयारी कर चुके हैं यहाँ पर, अ, जिसे कहते हैं ना कि बस तैयारी है, बस आपको देना है, लेकिन उसके लिए आपका उस अबंडेंस को अट्रैक्ट करने के लिए उस माइंडसेट में, उस एनर्जीज में टैप इन करना बहुत ज़रूरी है। तो भोले बाबा आपको कह रहे हैं कि ये बिल्कुल करेक्ट टाइम है।
बिल्कुल करेक्ट समय है। कुछ भी आपकी लाइफ में चल रहा है, कुछ भी हो रहा है, कैसी भी स्थिति है आपकी सिचुएशन में, बस आपको इस वाइब्रेशन में टैप इन करने की ज़रूरत है। जैसे ही आप इस वाइब्रेशन में टैप इन करोगे, जैसी एनर्जीज रहेंगी उस तरीके से आप उस अबंडेंस को अट्रैक्ट करोगे। और ये कहना या इस तरह की टॉक करना अपने अपने आप को लेकर के कि मैं ये नहीं मैं डिज़र्व करता या मेरी लाइफ में ये सब चीज़ें नहीं हो सकती हैं, चाहे वो कुछ भी है, रिलेशनशिप, करियर, हेल्थ, कुछ भी, ठीक है, मेंटल पीस हो, कुछ भी हो, तो ये सब इस तरह के नेगेटिव टॉक करना बंद कर दीजिए। आपको यहाँ पर भोले बाबा यही बोल रहे हैं, ठीक है, और अपने आप को प्रिपेयर कीजिए, ठीक है, आने वाली अबंडेंस के लिए तैयार हो जाइए, हैप्पी हो जाइए, खुश हो जाइए। आपको खुश होने के लिए बोला जा रहा है। जब हम अपने लिए अपने घर में जब हमारी कोई खुशियाँ आने वाली होती हैं, हम उसके लिए कितनी अच्छी तैयारी करते हैं, कितनी हाई एनर्जीज में हम लोग रहते हैं, कितनी शिद्दत के साथ हम उसके लिए प्रिपेयर प्रिपरेशन करते हैं, बस उसी एनर्जीज में आपको, उन्हीं हाई वाइब्रेशंस में आपको आने के लिए डिवाइन बोल रहे हैं। ये आपको इस वक्त सुनने की भी ज़रूरत है my dear Aries. और कुछ लोगों को लिखा हुआ है कि अगर मैं बात करूँ यहाँ पे bottom of the deck look in a book लिखा हुआ है। Whatever your questions right now, you will find the answer in a book. The words you find will bring the insight you seek. कुछ लोगों के लिए ना यहाँ पर बुक्स रीड करना, खासकर मुझे मोटिवेशनल मैसेजेस मिल रहे हैं, मोटिवेशनल बुक्स और uh, कुछ इस तरीके की जो आपकी वाइब्रेशंस को हाई करें, ठीक है, जो आपको आपके माइंडसेट को पॉजिटिव करे। चाहे तो आप किसी की लाइफ स्टोरी के बारे में आप पढ़ रहे हैं कि पहले वो पर्सन कैसे थे और उन्होंने किस तरीके से अपनी लाइफ में ऊंचाइयों को छुआ, तो बेसिकली ऐसी चीज़ों के साथ कनेक्ट होना, ऐसी ऊर्जाओं के साथ कनेक्ट होना जो आपकी वाइब्रेशंस को हाई करे। आपको भोले बाबा यहाँ बोल रहे हैं कि उनके साथ कनेक्ट होइए, वो मदद करेंगे आपकी, भले ही वो बुक्स हों, आप कुछ बुक्स रीड कर रहे हैं, कुछ ऐसी वीडियोस आप देख रहे हैं, कहीं ऑनलाइन आप कुछ ऐसा रीड कर रहे हो, कुछ भी समथिंग, मतलब ऐसा कुछ भी जो आपकी वाइब्रेशंस को हाई करे। और आपको बोला जा रहा है आपके जो ड्रीम्स हैं, आपकी जो भी सपने हैं, जो आपने सोचा है बेसिकली उसमें टैप इन करना, अपने ड्रीम लैंड में टैप इन करने के लिए आपको बोला जा रहा है। आपका जो ख्वाब है या जो आपका सपना है उसमें टैप इन कीजिए, उसे छोड़ मत दीजिए, चाहे वो किसी भी चीज़ को लेकर के हो, एक अच्छा रिलेशनशिप हो, अपने परिवार के साथ अच्छा समय बिताना हो, एक अच्छा करियर हो, अच्छी हेल्थ हो, जो भी आप मैनिफेस्ट करना चाहते हैं उस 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 वाइब्रेशन पे आपको टैप इन करना है। उस वाइब्रेशन में आपको आने के लिए भोले बाबा बोल रहे हैं, क्योंकि आप कहीं ना कहीं वो अट्रैक्ट कर रहे हो। ये भोले बाबा की तरफ से आपके लिए डायरेक्ट मैसेज है। और देख लेते हैं और भोले बाबा आपको क्या कहना चाहते हैं, एनी मैसेज।
Ace of Swords, hmm, Three of Cups, beautiful, wow, the world. See, यहाँ पे डायरेक्ट मैसेज है। देखिए आपको ना यहाँ पर ब्लॉकेज क्या है कि <laughs> बॉटम ऑफ द डेक यहाँ पे विश फुलफिलमेंट का ही कार्ड है जिसकी हम बात कर रहे थे माय डियर, कि आपकी जो मैं कह रही हूँ कि जो भी आपके विशेस हैं, जो भी आपके सपने हैं, उनसे कनेक्ट होना बेसिकली, ठीक है। उन्हें छोड़िए मत, उन्हें लेना मत छोड़िए, अपने आप को ना, उस, उस एनर्जीज में मत लेकर जाइए कि मेरी लाइफ में नहीं हो सकता ये सब कुछ, ठीक है। तो यहाँ पर एस ऑफ स्वॉर्ड है, क्लैरिटी लाना अपने अंदर ना, अपने, अपने माइंडसेट को बेसिकली बहुत पॉजिटिव करना और डिवाइन के साथ कनेक्ट होना। और आपको यहाँ पर बोला जा रहा है यही थोड़ा ना, ये जो नेगेटिव थॉट पैटर्न्स है ना, यही आपके लिए वो एक ब्लॉकेज क्रिएट कर रहे हैं आपकी लाइफ में आगे बढ़ने को लेकर के। ये आपके लिए ब्लॉकेज के लिए ही कार्ड निकला है, वही जो हम इसमें बात कर रहे थे सेम टू सेम, कि आप अपने अंदर, आपके माइंड के अंदर क्या नेगेटिविटी है, क्या मेंटल ब्लॉकेजेस आपने क्रिएट कर रखे हैं, किस किस गहराई तक, मे बी वो आपके कुछ ऐसा है जो कि मैं कहूँगी कॉन्शियस तौर पर ना भी हो, लेकिन सबकॉन्शियसली बहुत गहराई तक वो घुसे हुए हैं। एक आपने ऐसा थॉट पैटर्न, वो एक फ्रेम बना लिया है कि नहीं, ये चीज़ मैनिफेस्ट नहीं हो सकती मेरी लाइफ में, ये चीज़ नहीं हो सकती। अगर ऊपर से आप करना भी चाहो तो आप कर लेते हो, लेकिन कहीं ना कहीं वो डीप एक आपके मन के अंदर ना एक वो चीज़ बैठी हुई है कि नहीं, ये पॉसिबल नहीं हो सकता। तो आपको बोला जा रहा है वो जो ब्लॉक्स आपने अपने अंदर क्रिएट कर रखे हैं, वो जो नेगेटिविटी आपने अंदर अपने माइंड के लिए रखी है, उसे निकालने की ज़रूरत है। उसके लिए आपके लिए यहाँ पर सबसे बड़ी बात तो मैं बताना चाहूँगी, हालांकि सॉल्यूशन भी हमारे पास यहाँ पर है कि हाँ, खुश रहना, ऐसे लोगों के साथ रहना जो आपको पॉजिटिव रखें, जो आपको इंस्पायर करे। जैसे कि हमने यहाँ पर बुक्स की बात करी, ठीक है, जो आपके थॉट्स को समझें, जो आपके फीलिंग्स को समझे और आपका साथ दें, आपको ग्रो करे, ऐसे लोगों के साथ कनेक्टेड होना। और दूसरा, ये जो मैं ब्लॉकेजेस की बात कर रही हूँ ना माय डियर, इन्हें निकालना ईजी नहीं होता है। आप चाहे जितना मर्जी वर्क कर लो, आई नो वेरी वेल कि आप जितना मर्जी पॉजिटिव रहने की कोशिश कर लो, जहाँ वो सबकॉन्शियस माइंड में स्टक है ना चीज़ें, वो निकलनी मुश्किल है। इनको निकालने का या इनको इनकी एनर्जीज को बिल्कुल शिफ्ट करने का सिर्फ एक ही तरीका है, वो है आपका पॉजिटिव एफर्मेशंस देना। तो आपके जिस भी एरिया से ये कनेक्टेड हो रहा है, आपका रिलेशनशिप है, आपका करियर, हेल्थ, मेंटल पीस, जो भी, जो भी कुछ है, जो भी एरिया, स्पेसिफिक एरिया है, उसको लेकर के पॉजिटिव एफर्मेशंस देना। स्टार्टिंग में आपको बहुत फोकस क्रिएट करने की ज़रूरत है, क्योंकि ये फोकस की भी कहीं ना कहीं बात करता है कि जब आप एफर्मेशन दे रहे हैं, ये नहीं कि आप एफर्मेशंस तो दे रहे हैं, आपका माइंडसेट कहीं और ही जा रहा है या आप बहुत लो एनर्जीज में हैं, उस समय आपको पूरी तरह से अपनी तरफ से कोशिश करनी है। वो एफर्मेशंस जैसे कि फॉर एग्जांपल हम ले लेते हैं I am successful, I am successful, तो आपको वो फील करना है कि येस आप सक्सेसफुल हैं, आप अपने करियर में सक्सेसफुल हैं, ठीक है। उसे फील कीजिए, कैसा फील होगा जब आप सक्सेसफुल होंगे, कैसा फील हो, होगा, तो वो आपको प्रेजेंट मोमेंट में उसे फील करना है, ठीक है। तो आपको यही बोला जा रहा है, उस माइंडसेट में टैप इन कीजिए अपने आप को। वो एफर्मेशंस आपको चैंटिंग की बहुत ज़रूरत है, जो आपके सबकॉन्शियस माइंड में जो ब्लॉकेजेस क्रिएट हुए पड़े हैं ना, उन्हें वहाँ से रिमूव करवाने के लिए। ये इसी तरह ऐसे ही रिलीज़ नहीं होंगी ये चीज़ें, ऐसे ही ट्रांसम्यूट नहीं होगी एनर्जीज। आप करते भी रहोगे तो भी वो एनर्जीज अंदर रहेंगी। तो उसके लिए पॉजिटिव एफर्मेशंस बोलते रहना, बोलते रहना, बोलते रहना, ये बहुत ज़रूरी है। और जब आप उस तरह की पॉजिटिव एफर्मेशंस बोलते रहोगे तो कहीं ना कहीं होता है ना ऐसा कि जब हम एक एफर्मेशन को बोल ही रहे हैं, I am successful, I am successful, I am successful, या फिर I am positive, I am positive, I am positive, I am positive, उसके बाद आप घर में कुछ भी काम कर रहे हो या कहीं बाहर हो, कुछ भी कर रहे हो, मन में ना, आपके मन में, चाहे आप बोल भी नहीं रहे हैं उसको, मन में वो चीज़ चलती रहेगी, I am positive, I am positive, मन में, मन में चलता रहेगा, अंदर ही अंदर चैंटिंग होती रहेगी। दैट मीन्स कि वो आपके सबकॉन्शियस माइंड में वाइब्रेशंस जा रही हैं पॉजिटिव। तो यही एक वे है। और इसके बाद तो जो है अल्टीमेट हैप्पीनेस है, वर्ल्ड है, एक साइकिल को क्लोज करना, क्योंकि ये वही है जिसकी हम बात कर रहे हैं कि जिस पैटर्न से आपको निकलने की ज़रूरत है, क्योंकि कोई एक पैटर्न है या कोई एक सिचुएशन है, ये कोई भी हो सकती है माय डियर, आप अपने अकॉर्डिंग देखिए इसे कि आपकी लाइफ में क्या चीज़ है जो सेम टू सेम है, जिसको लेकर के आप बहुत नेगेटिव हो कि ये मेरे लाइफ में नहीं हो सकता है। तो बेसिकली उस पैटर्न को ब्रेक करके आगे निकलना है। और ये वर्ल्ड कार्ड उसी कंप्लीशन की बात कर रहा है। भोले बाबा यही आपको बोल रहे हैं कि वही वो कंप्लीशन है, वही आप उस पैटर्न को ब्रेक करोगे और आगे बढ़ोगे। तो उसके साथ कनेक्ट होने की ज़रूरत है। इस माइंडसेट में आपको टैप इन करने की ज़रूरत है और यही आपको भी सुनने की ज़रूरत थी Aries कहीं ना कहीं। तो प्लीज़ इस गाइडेंस को फॉलो कीजिए और आपकी जो भी विशेज़ हैं, जो भी दिल की ख्वाहिश हैं आपकी, उनको छुपाइए नहीं, उन्हें बंद मत कीजिए, उनको लेकर के आपको आगे बढ़ना है। बस आप इन आ, क्या कहते हैं, इन गाइडेंस को फॉलो करेंगे तो बहुत ही जल्द आपकी विशेस फुलफिल होंगी। और ये ये नहीं है कि ये सबके लिए नहीं है या ये राशि है या वो राशि है, नहीं my dear Aries. आपका कहने का मतलब है कि जिस वाइब्रेशन पर आप वर्क करोगे, जिस तरीके से आप गाइडेंस को फॉलो करोगे, जितनी शिद्दत के साथ, जितनी एनर्जी के साथ, जितनी पॉजिटिव वाइब्रेशंस के साथ इस पर वर्क करोगे, उसी तरह के रिजल्ट्स आपको देखने को मिलेंगे। किसी के लाइफ में कम, किसी के लाइफ में ज़्यादा, वो सब आपकी एनर्जीज पर डिपेंड करता है। और कभी भी इन एनर्जीज को ना लाइटली नहीं लेना चाहिए, क्योंकि ये मैसेजेस ऐसे ही नहीं आ जाते हैं, ये ज़रूरत होती है आपको तो ये तभी निकल कर आते हैं। तो इन्हें रिसीव कीजिए ओपन हार्ट से, ठीक है। सबसे पहले तो इन्हें रिसीव करने की ज़रूरत है कि येस आप इन्हें रिसीव कर रहे हैं, इन्हें एक्सेप्ट कर रहे हैं, देन उस पर वर्क करना स्टार्ट कीजिए। वाह, बहुत ही ब्यूटीफुल मैसेज था Aries आपके लिए ये। होप आपको इस मैसेज, इस रीडिंग से इंसाइट्स मिले हों, मैसेजेस मिले हों, गाइडेंस मिली हो। मिली है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। Thank you so much for watching my video. God bless you all. Bye bye.